हेलो एवरीवन, देखिए आज का टॉपिक रहेगा अपना AC generator. AC generator आपने टेंथ क्लास के अंदर भी पढ़ा हुआ है बेटा, ठीक है। तो देखो क्या होता है AC generator, एक ऐसी डिवाइस है जो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करती है। AC generator यानी जनरेटर से हम क्या लेते हैं, एनर्जी लेते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए आपका। कई बच्चे क्या कर देते हैं, इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करता है, यानी वो जो सिस्टम है वो हमारे पास इलेक्ट्रिक मोटर का होता है। तो जनरेटर का नाम ध्यान आते ही आपको ये हो जाना चाहिए कि अपने घरों में जनरेटर हम क्यों लेके आते हैं, क्योंकि उससे हमें बिजली चाहिए, उससे हमें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, तो वो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करता है, ठीक है। किस प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है, तो AC generator electromagnetic induction principle के ऊपर काम करता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक रेक्टेंगुलर आर्मेचर जिसके अंदर नंबर ऑफ टर्न्स होती हैं उसको यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर इस प्रकार से रोटेट करवाया जाता है, यानी परपेंडिकुलर रोटेट करवाया जाता है to the direction of magnetic field. और जब ऐसा करवाते हैं तो उसके अंदर इंड्यूस्ड करंट डेवलप हो जाएगा, ठीक है, due to change of magnetic flux and a direction of induced current is determined by Fleming right hand rule. यानी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है प्रिंसिपल, वो यही कहता है कि जब किसी कंडक्टर को चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा जाता है तो उसके अंदर मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक हो जाता है, और जैसे मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक होता है तो उसके अंदर इंड्यूस्ड ईएमएफ या फिर इंड्यूस्ड करंट डेवलप हो जाता है, ठीक है। और इसके डायरेक्शन हम फ्लेमिंग राइट हैंड रूल के अकॉर्डिंग निकाल सकते हैं, ठीक है। तो देखो कंस्ट्रक्शन में क्या क्या है, कौन कौन से पार्ट्स होते हैं इसके अंदर। तो सबसे पहले आर्मेचर। आर्मेचर क्या होती है, एक रेक्टेंगुलर कॉयल होती है ए बी सी डी, जिसके अंदर large number of insulated copper wire wound होती है, ठीक है। सेकंड जो है इलेक्ट्रोमैग्नेट। इलेक्ट्रोमैग्नेट का काम क्या होता है, ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करती है। दो पोल होते हैं हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेट के, जिसका काम यही होता है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करवाना आर्मेचर को। उसके बाद स्लिप रिंग्स आर वन और are to, दो नाम दे दिए इनको। जो एंड है कॉयल के, two end of coil are connected to these slip rings, ठीक है। स्लिप रिंग्स देखो डायग्राम के अंदर दिखाता हूं, ये जो आर वन और are to जो लगा रखी हैं ये इस प्रकार से, ये क्या है, स्लिप रिंग्स है। और स्लिप रिंग्स क्या काम करती हैं, ये जो आर्मेचर है, ये आर्मेचर, ठीक है, डायग्राम में देखो ये एबीसीडी जो दिखा रखा है ये आर्मेचर है। इस आर्मेचर को मूवेबल कॉन्टैक्ट अप्लाई करती है।
रिंग्स जो है मूव करवाती हैं, एक वाशर हम बोल सकते हैं इसको, ठीक है। ब्रुश, ब्रुशेज बी वन और बी टू ये जो होती हैं, B one and B two make contact with slip rings, ये स्लिप रिंग्स के साथ कॉन्टैक्ट रखती हैं। It is the output of generator, ये जो जनरेटर की आउटपुट है वो इसके द्वारा हम लेते हैं। ब्रुश जो होती हैं वो कार्बन की बनी होती हैं, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर रहेगा AC generator का। देखिए इसमें क्या है, ये हमारे पास दो पोल हो गए, नॉर्थ और साउथ पोल हो गए। ये एक रेक्टेंगुलर कॉइल है, ए बी सी डी नाम दे दिया, ठीक है। इसको दो स्लिप रिंग्स के साथ जोड़, जोड़ रखा है और स्लिप रिंग्स को ब्रुश के साथ, एक बी वन और दूसरा बी टू, इन ब्रुश के साथ जोड़ रखा है और फिर इसके साथ एक रेजिस्टेंस लगा रखा है। रेजिस्टेंस की जगह पर यहां पर आप गैल्वेनोमीटर भी लगा सकते हो, ठीक है। और ये इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन है, इस प्रकार से जो कॉइल है वो रोटेट करने लग रही है। तो पहले जो करंट फ्लो हो रहा है वो ए बी सी डी के अलोंग करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो जब इस कॉइल को यहां पर घुमाया जाता है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो ये हमने कंस्ट्रक्शन में सारी बातें इसके अंदर लिखनी पड़ेंगी। अब देखिए वर्किंग, वर्किंग में क्या-क्या है कि एक रेक्टेंगुलर आर्मेचर एबीसीडी जिसके अंदर एन नंबर ऑफ टर्न्स है, एरिया ए है और उसको magnetic field, uniform magnetic field के अंदर रोटेट करवाया जाता है with angular velocity omega in a clockwise direction. यानी इस प्रकार से कि एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो परपेंडिकुलर होगा डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड के, कि इस प्रकार से जैसे ये नॉर्थ पोल मान लो, ये साउथ पोल मान लो, ठीक है। तो जो मैग्नेटिक फील्ड होगा ना, मैग्नेटिक फील्ड के ठीक परपेंडिकुलर होगा एक्सिस ऑफ रोटेशन कॉइल का, इस प्रकार से। तो ऐसा करने से क्या होगा, induced current is produced in the coil of armature due to change of magnetic flux. तो यहां पर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने से इंड्यूस्ड करंट फ्लो हो जाएगा और डायरेक्शन जो है वो हम फ्लेमिंग राइट हैंड रूल के अकॉर्डिंग हम फाइंड कर लेंगे। तो हमने मान लिया किसी भी टाइम टी के अंदर इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन जो है वो ए से बी के अंदर है, ठीक है, और फिर सी डी के अंदर सी से डी पर, और उस टाइम जो पोटेंशियल रहेगा at B one is positive और बी टू पर रहेगा वो नेगेटिव पोटेंशियल रहेगा, ठीक है। जैसे हाफ रोटेशन हो जाता है तो डायरेक्शन ऑफ करंट है वो रिवर्स हो जाती है, पहले ए से बी पर थी, फिर वापस बी से ए पर हो जाती है इसमें। तो डायरेक्शन ऑफ करंट रिवर्स हो गई तो करंट जो पोटेंशियल जाएगा बी वन से बी टू पर वो भी रिवर्स हो जाएगा और आउटपुट जो मिलेगी वो अल्टरनेटिंग करंट की मिलेगी।
इसीलिए इसे क्या बोल देते हैं, AC generator बोल देते हैं। तो देखो हमने मान लिया कि जो मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक हुआ है कॉइल के अंदर किसी टाइम टी के अंदर वो फाई है, और फाई किसके बराबर होता है, फाई होता है B dot A cos theta के बराबर, ठीक है। और थीटा हमने यहां पर क्या लिया है, ओमेगा टी लिया है, और एन नंबर ऑफ टर्न्स है तो क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा, ठीक है। इसका डिफरेंशिएशन करवा देते हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो यहां पर क्या हो जाएगा, d phi by d t, और एन बी ए कांस्टेंट है, कोस ओमेगा टी का डिफरेंशिएशन हो जाएगा माइनस साइन ओमेगा टी, और फिर ओमेगा टी का ओमेगा हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये जो माइनस था ये आगे आ जाएगा यहां पर, ठीक है। तो दोनों साइड यदि माइनस से हम मल्टीप्लाई करवा दें तो हम कह सकते हैं कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो minus d phi by d t के बराबर होता है हमारे पास। तो ये हमारे पास किसके बराबर आ जाएगी, ई की वैल्यू आ जाएगी कि इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो हमारे इतना प्रोड्यूस हुआ है। जो पीक वैल्यू होती है इंड्यूस्ड ईएमएफ की वो क्या होती है, E is equal to E naught sine omega T. तो देखिए यहां पर एक इक्वेशन तो ये बन गई और एक इक्वेशन ये बन गई। तो इस इक्वेशन में देखो ये भी ई है और ये भी ई है, लेफ्ट हैंड साइड बराबर है, ठीक है। यहां पर साइन ओमेगा टी है, यहां पर साइन ओमेगा टी है, तो ये जो टर्म बच गई ये वाली, ये वाली ई नोट के बराबर हो जाएगी, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि ई नोट हमारे पास इसके बराबर हो जाएगा और ये मैक्सिमम वैल्यू होगी इंड्यूस्ड ईएमएफ की। तो करंट हमारे पास किसके बराबर हो जाएगा, ई बाई are के बराबर, और ई की वैल्यू पुट कर दी, E naught sine omega T put कर दी, ठीक है। तो यहां से अगर देखें तो हमारे पास करंट की वैल्यू क्या आ जाएगी, I is equal to I naught sine omega T, क्योंकि आई नोट किसके बराबर हो जाएगा, ई नोट बाई are के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो एक्सिस ऑफ रोटेशन देखिए इस प्रकार चलेगा कॉइल का, पहले ए बी सी डी के अलोंग करंट गया इस प्रकार से, ठीक है। तो यहां पर जीरो से स्टार्टिंग हो गई करंट की वैल्यू, और जब ये रोटेट करना स्टार्ट करती है तो यहां से ये करंट इंक्रीज होना स्टार्ट कर देता है। जब इस प्रकार एक्सिस ऑफ रोटेशन होता है तो यहां पर पहुंच जाता है, जब हाफ साइकिल हो जाती है तो करंट यहां पहुंच जाता है। उसके बाद पोलैरिटी रिवर्स हो जाती है तो यहां से करंट की डायरेक्शन भी रिवर्स हो जाती है, और वापिस जब यहां पहुंचता है तो फिर अगेन करंट है वो यहां पहुंच जाता है। यानी अपना जब एक एक्सिस कंप्लीट कर लेगा, यहां से चला वापिस यहीं पहुंच गया इसके अंदर, तो उसने एक साइकिल कंप्लीट किया है और करंट इस प्रकार फ्लो करेगा। फिर एक बार पॉजिटिव, दूसरी बार क्या होगा, नेगेटिव होगा। यानी हर हाफ रोटेशन के अंदर जो है करंट है वो चेंज होता रहेगा। तो अल्टरनेटिंग करंट जो है वो ऐसे ही फ्लो करता है।
ठीक है, तो ये हमारे पास था AC generator. Thank you.